तो भाई मैं फर्स्ट आया था। <laughs> कि जो सर मेहनत करे जा रहे हैं ना, वो और मेहनत करने की मोटिवेशन देती है। और आज सर हमसे बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहते हैं। फिर पापा ने सोचा कल जाना होगा शाम तक, फिर कहते कब जाना है, मैंने कहा सुबह छह बजे की ट्रेन है। <laughs> मैं तो भाई शॉक्ड था, कहता कौन है ये, मैंने कहा मैं हूं। <laughs> थ्री इडियट्स वाला डायलॉग आज समझ आ रहा है। मैं सत्रह साल के बाद फर्स्ट आया था। <laughs> एक आधी बारी पे ना सर तुम्हें हवा पे नहीं चढ़ने देते। सर ने मेरे को ये डायलॉग मारा, देख दीपक कभी कभी ना बॉलर भी सेंचुरी मार देते हैं। <laughs> मैंने कहा
आपको चेहरे पे खुशी दिख रही है, आपको चेहरे पे खुशी दिख रही है, आपको चेहरे पे खुशी दिख रही है, क्योंकि जब कुछ अचीवमेंट होता है ना, वो भी वो हर इंसान को पता होता है कि वो कहाँ पे था और क्या अचीव किया। चलिए अपने एक और स्टूडेंट से मिलते हैं, दीपक से, जो फरीदाबाद हरियाणा से हैं, और दीपक का ऑल इंडिया 202 रैंक है। तो दीपक, सबसे पहले इस रैंक के लिए आपको बहुत सारी बधाई।
thank you sir, Thank you.
और दीपक ने क्लासरूम में रह के पढ़ाई की है, और दीपक के जब आप एक्सपीरियंस सुनेंगे और लाइफ के गोल और एम, तो आपको काफी कुछ मोटिवेशन भी मिलेगा और आप समझ पाएंगे कि लाइफ को या किसी चैलेंज को कैसे हमको अचीव करना है। तो दीपक, मैं चाहूंगा कि आप अपनी सक्सेस जर्नी जो है बच्चों को बताएं।
ओके, लाइक मैं चलो इम्पेटस से ही स्टार्ट करते हैं, है ना। जो मैंने 23 की एज पे डिसीजन लिया कि हाँ मेरे को स्टडीज की तरफ जाना चाहिए। स्टार्टिंग से like I knew that I have the potential, पर कभी उस पोटेंशियल को यूज नहीं करा था। तो फिर ऐसा लगा कि मतलब मैं बाकी सारी चीजें कर चुका था, जैसे जो भी इस टाइम पे सच में जो लोगों के ट्रेंड माइंड में चलती है ना, आर्टिस्ट बन जाओ, ये कर लो वो कर लो। कॉलेज टाइम में जैसे मेरे को स्टडीज का इतना वो नहीं था कॉलेज की कि मेरे को कोई पॉइंटर बनाने का कोई वो नहीं था, बट ये था कि मैं रियल लाइफ का काम का एक्सपीरियंस लेना चाहता था। तो उस टाइम पे मैंने अलग अलग चीजें करके देखी, वेबसाइट्स बनाई, वेबसाइट्स के बेसिस पे मतलब मुझे बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिली। लाइक हमने एयरफोर्स वालों की वेबसाइट बनाई थी, एयरफोर्स स्कूल की, so there we were dealing with all officers, तो वो बहुत बढ़िया मतलब एक्सपीरियंस था। उसके बाद उसके बेस पे कॉलेज में प्लेसमेंट हुआ, बट मेरे को लगता था अभी मेरे को जॉब नहीं करनी, तो अभी मैं और चीज़ें ट्राई करना चाहता हूँ। फिर मैं कुछ आर्ट वर्क्स बना वगैरह बना रहा था, वो जर्नी हमारी दो साल की रही, वो भी बहुत औसम थी, बहुत अच्छे लोगों से हम कनेक्ट हुए। लाइक लिटरली जिन लोगों को लोग टीवी पे देखते हैं, हमारी फ़ोन पे बात हो रही है उनसे, तो ये लेवल था। बट मेरे को ऐसा लग रहा था कि यार इन चीज़ों को मैं शायद लाइफ टाइम नहीं करना चाहता, ठीक है, या लाइफ टाइम मेरे को इतना कॉन्फिडेंस नहीं था कि हाँ मतलब उसमें शायद इतना कॉन्फिडेंस नहीं था या आगे का रास्ता नहीं दिख रहा था कि बहुत लंबा मैं क्या कर रहा हूँ इसमें।
तो फिर आ, फिर मतलब जब मैं थोड़ा परेशान था तो फिर पीछे का पूरा एनालिसिस करा कि अब तक लाइफ में क्या क्या करा है। तो मैंने देखा कि यार जो स्टडीज है या कंप्यूटर्स की स्टडीज है वो मैं बहुत इजीली कर लेता हूँ। जैसे बीसीए में रहते रहते मैं बेयरली पढ़ा हूँ, बट मैं अच्छा लाइक सेवेंटी परसेंट मेंटेन हो रहा था और मतलब अच्छा जा रहा था। तो मैंने बोला कि फिर एकेडमिक्स में ही कंटिन्यू करते हैं क्योंकि यही मैं शायद बेस्ट कर सकता हूँ लीस्ट एफर्ट में। तो फिर मैं मैंने सर्च करा तो पता मतलब उस टाइम पे मेरा एक रीअपियर था कॉलेज का, उसकी वजह से मैं एडमिशन नहीं ले सकता था, तो एक साल तो भी वेट करना था। तो फिर मैंने जब सर्च करा कि चल यार एक साल है तो देखते हैं बेस्ट चीज़ क्या अवेलेबल है, तो पता करा तो बेस्ट चीज़ एनआईटी थी। एनआईटी के लिए क्या करना पड़ेगा, NIMCET करना पड़ेगा। NIMCET के लिए कहाँ, तो यूट्यूब पर सर्च करा तो शरद सर मिले, ऐसे ऐसे। तो फिर मैं आया तो लिटरली मतलब यहाँ से फिर Impetus Gurukul की जर्नी स्टार्ट होती है। जब मैं यहाँ आया तब तो मेरे को पता लगा कि यार ऐसे भी स्टडीज करी जा सकती है, लाइक इतना फोकस्ड होके। बचपन से कभी किसी ने नहीं बोला था कि यार बारह घंटे भी तुम पढ़ सकते हो, ठीक है, या बारह घंटे स्टडी करो तो ये मिलेगा वो मिलेगा। तो मतलब यहाँ जब मैं फिर आया तो सब सही था। इससे पहले भी मैं एक चीज बताऊंगा कि मैं ट्वेल्थ के टाइम पे जेईई मेंस की कोचिंग ले चुका था, ठीक है। उस टाइम पे एक साल ड्रॉप करके जेईई मेंस मैंने क्रैक करा था, बट वो बिल्कुल लाइक कट ऑफ पे था, जितनी कट ऑफ उतना ही। और ये स्पेशल बात है, उसमें जेईई मेंस में मेरा एक नंबर भी मैथमेटिक्स का नहीं था। उस time subject wise cut off नहीं होती थी, तो जो भी फिजिक्स केमिस्ट्री के बेस पे कट ऑफ क्लियर हुआ वो हुआ। पर कभी मैंने उसके लिए मेहनत नहीं करी थी बहुत कि मैंने बहुत पढ़ा हो। तो अब से फिर पढ़ना स्टार्ट करा एक साल, और सब कुछ बहुत बढ़िया जा रहा था। यहाँ जो मेरे को गाइडेंस मिलता था, लाइक मेंटोरशिप जो यहाँ है, खाली टीचिंग ही नहीं, लाइक सच में अगर तुम किसी प्रॉब्लम में हो, ठीक है, तो यहाँ जैसे शिवम सर है, प्रतीक सर है, शरद सर है, जिसकी जिससे वाइब बैठती हो, है ना, वो बंदा उनके साथ जाके अपनी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हैं। क्योंकि स्टूडेंट लाइफ में ऐसा होता है कि जरूरी नहीं है कि हमें स्टडीज ही परेशान कर रही होंगी, ठीक है, लाइफ की और चीजें हो सकती हैं जो हमें परेशान कर रही हों। तो सब कुछ करा, बहुत बढ़िया से पढ़ा। तो जब मैंने उन्नीस से बीस तक पढ़ाई करी, बीस में पैंडेमिक की वजह से घर जाना पड़ गया, और वो मेरे लिए मतलब डाउन साइड था, बट आज मैं मुड़ के देखता हूं तो वो इंपॉर्टेंट भी था, ठीक है, कि जो हुआ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई रिग्रेट नहीं है। यहां से जब मैं घर गया, अब एक जो हैबिट बन गई थी ना पूरे साल बारह-बारह घंटे पढ़ने की, और वहां वो मैं नहीं कर पा रहा था, तो मेरे को खुद से मतलब खुद पे गुस्सा आ रहा था, यार क्या कर रहा है तू, वहां तेरी इतनी अच्छी हैबिट थी, क्या इतने बढ़िया से पढ़ता था, यहां तो कुछ भी नहीं कर रहा।
तो एक मैं मार्च में गया था, मई में मैंने सर को मैसेज कर दिया था, सर मैं अब नहीं कर पाऊंगा, ठीक है, कि अब मैं स्टडीज वगैरह नहीं कर पा रहा, यहाँ तो मैंने देख लिया, like I am fed up, और मुझे नहीं पता कब पैंडेमिक एंड होगा, कब पेपर होगा। तो तब मैंने गिव अप कर दिया था। उस टाइम पे मैंने सोचा कि चल यार, और मैंने फिर उस टाइम पे मैं पापा के बिजनेस पे पापा का पापा के साथ बैठने लगा। एंड अगर वो अपनी चॉइस से होता ना तो वो अच्छी चीज होती, लेकिन मैं ऐसे गया कि यार जब मेरे से कुछ हो नहीं रहा तो कम से कम मेरे फादर इतनी मेहनत कर रहे हैं, मैं उन्हीं की हेल्प कर दूं, ठीक है। तो मैं फिर वहां बैठने लगा। एक दो महीना मैं सच में ऑफिस में बैठा, मैंने ट्रांसपोर्ट वगैरह का सारा देखा, जानना स्टार्ट करा, पर मेरे को लगा नहीं यार दीपक, मतलब ये अपनी चीज नहीं है, हम शायद लाइफ में और बेटर कर सकते हैं। फैमिली ने हमें बड़ा करने के लिए ये काम करा, मतलब वो बहुत टफ है, like literally one of the toughest things to do कि तुम वो ट्रांसपोर्ट वगैरह हैंडल कर रहे हो, कि कभी कुछ भी हो जाता है उसमें। तो फिर मन में तो था कि हाँ अभी स्टडीज करनी है, लेकिन अब ये था कि अब घर वालों पे डिपेंड नहीं होना। तो बस गॉड के उससे मेरे को एक अपॉर्चुनिटी मिली, जॉब अपॉर्चुनिटी, और वो ग्रैब करी मैंने। फिर वहां से मेरे को इतने फंड्स आने लगे कि मैं अपने आप को, मैं स्टडीज को सपोर्ट कर सकता था। तो उस टाइम पे मैं सोचा कि मतलब बेस्ट क्या कर सकता हूँ इन पैसों से, तो मेरे को यही था कि चल अपने में ही इन्वेस्ट करते हैं। तो ठीक है, आ, मैं फिर सर से बात करी, मैंने नवंबर में सर से बात करी थी, नवंबर में मैंने कोर्स ले लिया था क्योंकि अक्टूबर में तेईस को पेपर दिया ना। एक तो हाँ ये चीज बहुत तगड़ा उस टाइम पे ये कॉन्फिडेंस था कि जैसे सच में पढ़ाई खराब नहीं जाती, भले मेरी उस टाइम रैंक नहीं आई, रैंक भले पंद्रह सौ आई थी, पर एक ये कॉन्फिडेंस था कि यार मैं सच में जब मार्च में घर गया था, मार्च से अक्टूबर तक मैंने बुक नहीं खोली थी, कुछ भी नहीं। लाइक यहां जब मैं आया एक दिन पहले फॉर्मूले तक नहीं देखे कि कल पेपर देने जा रहा हूं, और but still I scored like तीन सौ चालीस मार्क्स, है ना। तो मेरे को लगा यार कि जब मैं आठ महीना पढ़ा नहीं पेपर से पहले, है ना, तब इतना आ गया, मतलब कि जो भी थोड़ी साल में पहले मेहनत करी थी वो काम आ रही थी। तो मैंने बोला उस टाइम मैंने सच में व्हाट्सएप पे जब ये डिसीजन लिया था कि मैं वापस अब पढ़ूंगा, मैंने व्हाट्सएप पे स्टोरी लगा दी थी अपने सारे फ्रेंड्स वगैरह के लिए कि देखो अब एक साल मेरे को अपने लिए चाहिए। लाइक वो बहुत हर कोई बहुत अंडरस्टैंडिंग है, फ्रेंड फैमिली मैंने सबके लिए लगा दिया था कि हो सकता है कि मैं बर्थडे पे ना आऊं, हो सकता है मैं बिल्कुल ना मिलूं, बात बात ना करूं, and it is all right, ठीक है, अगर किसी को मिलना है घर आ जाना। और वो स्टोरी मैं अभी फिर ढूंढूंगा, मतलब मैं स्क्रीनशॉट उस टाइम पे ले रखा था, और अब मैं देखता हूँ ना उसे मुड़ के <laughs> तो लगता है कि जिस चीज के लिए वो लगाया था वो मतलब सक्सेसफुल हो गई, वो बहुत बहुत ब्यूटीफुल रहा। तो फिर वापस मैं आया, तो इस बार मैं इस फोकस से आया था, मन में ये बिल्कुल बनाया हुआ था कि भाई हो चाहे ना हो और पैंडेमिक कितना बढ़ जाए मैं नहीं जाऊंगा घर, <laughs> मरूं तो इधर मर जाऊं पर घर नहीं जाऊंगा, कि मुझे पता है जाके फिर पढ़ाई वढ़ाई सब बर्बाद हो जाएगी।
पर फिर अप्रैल में जब यहाँ फिर पेंडेमिक बढ़ रहा था भोपाल में, मतलब सबसे पहले बहुत हाई जा रहा था, तो घर को भी वहां से चिंता, वो न्यूज देख रहे हैं कि भोपाल में इतना वो फैल रहा है। फिर यहाँ शरद सर ने भी बोला कि दीपक इस टाइम पे घर जाना ही सही है। तो फिर मैंने कहा चलो ठीक है, फिर मैं घर चला गया। और फिर लिटरली जितना टाइम मैं घर पे था मैं कुछ नहीं पढ़ा, मतलब एक दो महीने का फिर ब्रेक हो गया। तो मैंने ना जुलाई में 6 जुलाई को मैंने नहीं, 1-2 जुलाई को मैंने सोचा, मेरे को ऐसा फील हुआ कि अब पेपर में खाली 2 महीने बचे हैं, डेट भले नहीं आई थी पर ये फील हुआ 2 महीने बचे हैं। तो मैंने जॉब में ब्रेक देने लेने को बोला। मैंने बोला कि मेरे को अभी 2 महीने का ब्रेक चाहिए कि 2 साल यार इस चीज की मेहनत करी है, अगर ये 2 महीने ना लगाए मेहनत के तो फिर खराब हो जाएगी। तो 1 जुलाई को ये करा, तो 5 या 6 जुलाई को तो पता लगा कि यार एक ही महीना है, है ना, जब मतलब वो आया डेट शीट आई, तो मैंने बस डेट शीट देखी शाम को 6 बजे, सुबह 6 बजे की टिकट करा ली। <laughs> फिर सर को बताया कि सर मतलब मैं आ रहा हूं, सुबह की मैंने करा ली है। और जैसा अभी हुआ ना वैसे ही उस दिन हुआ था। <laughs> शाम को मैं पापा को बोल रहा था <laughs> मैंने पापा को बोला कि पापा वापस भोपाल जाना है। तो पापा कहते ठीक है। पापा ने सोचा जाएगा अभी हफ्ते दो हफ्ते में। मैंने कहा ठीक है। तो फिर क्या मैंने कहा, पापा कहते कब जाना है, मैंने कहा कल ही जाना है। <laughs> तो फिर पापा ने सोचा कल जाना होगा शाम तक। फिर कहते कब जाना है, मैंने कहा सुबह 6 बजे की ट्रेन है। <laughs> पापा कहते तू बताता क्यों है ये बता, <laughs> तू चले ही जाता फिर चुपचाप। <laughs> तो ऐसे हुआ था। तो फिर मैं आया, तो 7 तारीख को मैं यहां आ गया था। तो एक्यूरेट 1 महीना वो मेरी लाइफ का सच में, जैसे सर कहते हैं उस टाइम पे सर कह रहे थे कि अब जितना टाइम बचा है या अपनी 1 साल की ऐसी तैयारी करो कि तुम्हें पूरे लाइफ ऐसा रहेगी यार कि उस साल मैंने ऐसी मेहनत करी थी जिसकी वजह से मेरे को मेरी लाइफ को डायरेक्शन मिल गई। और मैं पूरे साल को तो नहीं कहता, पूरा साल भी था ठीक है, क्योंकि जब अगर पूरा साल अच्छा नहीं होता तो तुम लास्ट के 1 महीने में जीरो से तो स्क्रैच से पढ़ नहीं सकते, है ना। तो पूरा साल भी बहुत अच्छा था, बहुत मतलब मैंने अच्छे से पढ़ाई करी थी। लास्ट का 1 महीना रियली लाइक लेजर फोकस था, मैं, मैं क्लास में कुछ नहीं देखता था। जब मैं आया ना लास्ट का 1 महीना, मैं शायद पीछे बैठ रहा था थोड़ा 2-4 बेंच, वैसे कभी मैं पीछे नहीं बैठता, हमेशा आगे बैठता हूँ, पीछे भी बैठूं तो सर आगे बुला लेते हैं। तो मैं पीछे बैठ रहा तो मेरे को दिख रहा था, मेरे को डिस्ट्रैक्शन हो रहा है कि लाइक कभी कोई बच्चा कुछ कर रहा तो अगर दिमाग वहां चला गया। फिर मैंने कहा नहीं, 4 दिन वैसे बैठा, फिर फर्स्ट बेंच पे सर क्वेश्चन पूछ रहे हैं, चाहे मैं सही बता रहा हूं चाहे गलत बता रहा हूं, बट मैं बताता था, ठीक है, और मेरे को कोई शर्म नहीं आती। मैं जैसे सर ने कोई क्वेश्चन दिया, मैं बहुत फास्ट करके, भले वो गलत हो, मैं बोल देता था सर आंसर ये है, फिर मैं बोल देता गलत भी हो सकता है। <laughs> तो मतलब कोई ऐसी मिस्टेक करने में कोई हेजिटेट नहीं करता था।
तो फिर एक महीने में वो बहुत मजा आया मेरे को सच में। जब हम मेहनत करने लगते हैं ना, मैंने मोबाइल में एक ट्रैकर लगाया हुआ था, वो डेली ना ग्रीन डॉट लगा देता है। जिस दिन मैंने जो जो मैंने टारगेट रखे वो पूरे हो गए कि सुबह 5 बजे उठ रहा हूँ, दिन में 2 बार मेडिटेशन कर रहा हूँ, एक्सरसाइज कर रहा हूँ, तो इन तीनों चीज पे ग्रीन डॉट। तो मैं महीने की प्रोग्रेस देखता था ना यार, एक हफ्ते में सारे ग्रीन डॉट, तो बहुत मतलब कॉन्फिडेंस देती है मुझे। अब लगता है कि सच में सक्सेस के लिए जितनी हम मेहनत करते जाते हैं ना, पहले मेरे माइंड में ये मिथ था, हमें ऐसा लगता है यार क्या पूरी जिंदगी मेहनत करनी पड़ेगी, जब हम ऐसी मेहनत होते देखते हैं यार दिन में बारह-बारह घंटे, क्या पूरी जिंदगी अब ऐसे ही काम करना पड़ेगा। हर किसी को ऐसा लगता है यार 4-5 साल कुछ ऐसा कर ले हम मेहनत वाला कि पूरी जिंदगी टेंशन फ्री। पर जब इंसान मेहनत करता है ना, तो सच में उससे कम मेहनत नहीं करी जाती। अब मैं जैसे समझ रहा हूं, जैसे शरद सर है, 45 की सर एज है, और आज सर हमसे बहुत ज्यादा एनर्जेटिक रहते हैं। और ये तो मतलब आपस में क्लास में बात चल रही होती है, कल पेरेंट्स आए, पेरेंट्स ये बात कह रहे थे कि सर मतलब ऐसा कैसे हो रहा है कि आप इस एज में इतने एनर्जेटिक कैसे। तो मुझे अब समझ आता है कि जो सर मेहनत करे जा रहे हैं ना, वो और मेहनत करने की मोटिवेशन देती है। तो अब जब ये एग्जाम क्लियर हुआ तो अब मेरे को लगता है, जैसे सर ने बोला कि आगे के गोल्स और एस्पिरेशंस, मैं स्टार्टिंग से अब तक मेरे लाइफ में अब तक अगर मैं बिल्कुल नोबल प्रोफेशंस की बात बोलूं तो मेरे लिए टीचिंग रहा है कि वो सच में वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, है ना। कि एक टीचर, जैसे take example of Sharad sir, भाई इन एक ह्यूमन बीइंग ने लिटरली थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स की लाइफ, लाइफ बना दी। और वो मजाक नहीं, वो कोई ऐसी लाइफ नहीं है कि वो बस काट रहे हैं, दे ऑल आर थ्राइविंग। मतलब कोई एडोबी में है, किसी का पता नहीं साल का 1 करोड़ 2 करोड़ कितने कितने के पैकेजेस हैं, तो कोई वो मजाक नहीं है। ये एक अच्छे टीचर थे, उसकी वजह से वो सब मतलब हो पाया, है ना। तो इसीलिए मैं हमेशा टीचर्स की तो मैं बचपन से बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। 10th class के बाद से तो लिटरली मैं अभी हर टीचर्स डे पे टीचर्स के घर जाके ग्रीटिंग देता था, फ्लावर्स देता था उन्हें। अभी 1-2 साल से यहाँ था तो वो पॉसिबल नहीं था, मेरे को अब लग रहा है कि परसों होने वाला है वो फिर से। <laughs> परसों यहाँ नहीं होंगे सर। <laughs> तो ओके, तो ऐसा था कि एक टीचिंग मेरे को लगता था, तो इसीलिए अब तक जब मैंने बाकी सारी चीजें करके देखी, आ, IT में काम करके देखा, आर्ट वर्क्स बना के देखे, अलग-अलग चीजें करके देखी, फिर मेरे को लगा नहीं यार दीपक अब लाइफ में कुछ ऐसा करना है। सो माइंड में था कि टीचिंग करेंगे। तो इस एग्जाम तक सच में मेरा मोटिवेशन यही था, मेरा कोई मोटिवेशन नहीं था कि एनआईटी जाना है, कहां जाना है। ये था हाँ अच्छा कॉलेज मिलना चाहिए भाई, मेहनत अच्छी कर रहे हैं, कर रहे हैं तो हर कोई एक्सपेक्ट करेगा यार कि एक अच्छा आउटकम मिले, और वो अच्छा आउटकम जरूरी नहीं है कि ऑल इंडिया रैंक 1 हो। मैं आज जो मैंने अचीव करा सच में मेरी पूरी फैमिली में, मतलब कोर फैमिली छोड़ो, जो पूरा खानदान है हमारे, कोई एनआईटी में नहीं है, या किसी ने एकेडमिक्स में तो ऐसा कुछ अचीव नहीं करा कि वो ऐसा कुछ हो। तो जरूरी थोड़ी है कि यार मतलब बिल्कुल टॉप का हर चीज हो तभी बात है, मतलब इसमें ये मेरी फैमिली के लिए बहुत तगड़ी चीज है।
मुझे पता है कि जो हमारी जनरेशन है ना, मतलब किड्स, हम सारे कजन्स वगैरह, अब मैं, मेरे को रास्ता दिख रहा है तो अब मैं उन्हें दिखा सकता हूं कि है ना, अब मैं कभी भी उन्हें कुछ नॉर्मल या फिर बिलो एवरेज करता नहीं देखना चाहूंगा। मेरे को लगेगा यार थोड़ी और मेहनत कर, जो चीज का टेस्ट मैंने करा है वो तू भी टेस्ट करके देख कि मतलब उसमें मजा क्या है। मेहनत लगेगी, बिल्कुल लगेगी, पर जो आउटपुट जब मिलेगा ना, फिर सारी मेहनत भूल जाएंगे। मेरे को अब कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं फैमिली के साथ बिना दो साल रहा। यहाँ की लाइफ, जो भी बच्चे हैं ऑफलाइन वाले, उन्हें पता यार इजी थोड़ी है यहां रह के पढ़ना। Like for take example of food, जो खाना तुम्हें घर पे मिल सकता है वो सच में बाहर कहीं नहीं मिल सकता, कहीं भी, चाहे तुम कितना भी स्पेंड कर लो, है ना। तो इतना उसके बाद जितने जो भी बाकी सारे काम है, लॉन्ड्री है, रूम वूम साफ है, मतलब सब काम तुम्हें खुद करना पड़ रहा है। ये इजी लाइफ नहीं है, है ना। और फिर भी इन इतना कॉम्प्रोमाइज करने के बाद भी जब ये चीज मिलती है, फिर लगता है यार हम पांच साल और कर सकते हैं, ये पूरी लाइफ भी करना पड़े ना, पूरी लाइफ भी ये लाइफस्टाइल हम जी सकते हैं। पर ये चीजें अचीवमेंट्स ऐसी चाहिए कि जो खुद को प्राउड हो कि हाँ कुछ करा है। कल जैसे मैं अवार्ड सेरेमनी में बोल रहा था कि कपड़ों की बात, मेरे को उन ओकेशंस पे कपड़े पहनना पसंद क्यों नहीं है यार। दिवाली मैं थोड़ी लेके आया हूं, <laughs> है मैं हूं चाहे ना हूं, दिवाली तो आनी है, होली तो आनी है। मेरे बर्थडे में मैं जिस दिन पैदा हुआ हुआ उसके बाद मैंने ऐसा कुछ करा थोड़ी है उस दिन कि मैंने कुछ प्राउडली करा हो तो लोग मेरे को बोले कि वाह भाई तूने क्या करा है, <laughs> वाह तू भी पैदा हुआ है, वाह <laughs> वाह दीपक दिवाली आ गई। <laughs> तो वो चीजें मेरे को ऐसे सेलिब्रेट करने वाली नहीं लगती। पर ये हाँ, मैंने दो साल मेहनत करी, कल घर से ठीक है घर वालों को परेशान करके आना पड़ा, मैं उस ट्रॉफी के लिए आया था कि दो साल मेहनत करके भाई है तो ये छोटी सी ट्रॉफी ही ना, पर अपने को पता है ना कि ये ऐसे नहीं मिलती, मार्केट में जाके नहीं खरीदते। हमने इतनी मेहनत करी है तब दो साल के बाद हमें इतनी सी चीज मिली है, तब मैं ड्रेसअप होके आया कि नहीं यार कि अब नए कपड़े लेंगे, कि वो ऐसी चीज है जो हमने अचीव करी है, है ना। तो ये मेरे को मेरी दो साल की मेहनत है। <laughs> मेरे को लाइफ में दूसरी ट्रॉफी मिली है। पहली ट्रॉफी स्कूल में मिली थी बेस्ट एक्टर के लिए <laughs> प्ले में, उसके बाद ये सेकंड है। ओके, और मुझे कभी ये नहीं लगा था कि मेरे को पढ़ाई में ट्रॉफी मिलेगी। <laughs> पढ़ने वालों से तो हम कीप वन हैंड डिस्टेंस रख के चलते थे। <laughs> मेरे को बचपन से ऐसा लगता था कि पढ़ने वाले बच्चे बहुत बोरिंग होते हैं। <laughs> सच में, मतलब कभी कभी फ्रेंडशिप रखी ही नहीं पढ़ने वालों से, तो ऐसा था। ठीक है, तो ये था यहां तक का कि ठीक है यहां की अचीवमेंट हो गई। अब आगे के भी प्लान्स हैं, वो जैसे जैसे एग्जीक्यूट होते जाएंगे, दिखते जाएंगे। इम्पेटस का तो साथ हम छोड़ नहीं रहे, <laughs> यहाँ फिर से आएंगे। अब मैं एक चीज अगर मैं स्टडीज की शेयर करना चाहूं, ये हर किसी पे अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। एक बच्चे होते हैं लाइक जो जिन्हें सब कुछ आता है, ठीक है, वो बेस लेवल से, मतलब उनके पीछे की मेहनत है, हर किसी की अलग अलग मेहनत होती है, वो बेस लेवल से ऊपर उठ चुके हैं तो शायद ये चीज उन्हें अप्लाई ना हो। मैं उनके लिए नहीं कर रहा, मैं उन्हें बता रहा हूं जो मेरे जैसे लेवल से ऊपर आ रहे हैं। जैसे मेरे ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स में 58 समथिंग मार्क्स है, या फिर शायद 48, मतलब 40 या 50 की लाइन में है, और वो स्कोर करना कुछ मुश्किल नहीं होता। मतलब तुम मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट कर लो, वेक्टर थ्री डी मैंने कर लिया था, मतलब ऐसे ऐसे बेसिक चीजें करके जो ओके ओके है तो ये स्कोर हो जाता है। उस साल भी ये स्कोर रहा। उसके बाद मतलब मैं ये दिखाना चाहता हूं कि मैथमेटिक्स से चाहे मेरा कितना बेकार था, या मैं बेकार नहीं बोलूंगा, मैंने कभी उसकी तरफ देखा ही नहीं, मतलब भागता रहा। एक साल ड्रॉप करके ना, ड्रॉप के टाइम पे एक इंप्रूवमेंट का तुम एग्जाम दे सकते हो कि like if you want to improve on your scores. मैंने वो दिया, उसमें भी कोई फर्क नहीं, उसमें शायद 10 नंबर और बढ़ गए, ठीक है। उसके बाद ग्रेजुएशन में जब मैं आया, फर्स्ट ईयर में मैथमेटिक्स आई, तब भी मैंने इंटीग्रल वगैरह कुछ नहीं पढ़ा। उस टाइम भी उसमें भी मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट था, उसने मेरे पार करा दिया। ग्रेजुएशन में दो बार मैथमेटिक्स आई और मैथमेटिक्स में मतलब पासिंग स्कोर 32 होता था और दोनों बार मेरा 32 है। भाई अगर वो 31 भी होता ना <laughs> तो दिक्कत हो जाती। तो ये था मतलब मेरा मैथमेटिक्स से आंकड़ा। पर ये, ये जिस चीज से मैं भाग रहा था उसे फेस करना ही पड़ा। तो मैंने कहा चल आजा, अब तेरे को ही फेस करते हैं। तो 2 साल यहां मतलब ढंग से पढ़ा। पहली चीज जो मैं सोचता हूं, मतलब वो मेरा ओपिनियन है कि बेसिक्स बहुत स्ट्रांग होने चाहिए। लाइक लिटरली जैसे कल फालके सर क्लास में पूछ रहे थे ना कि इसका लाइव एग्जांपल बताओ, मैंने हर चीज का वैसे ही पढ़ा है, ठीक है, कि अगर एलसीएम है, और इवन तुम्हें इसके लिए बहुत कॉम्प्लिकेटेड जाने की जरूरत नहीं है। एनसीईआरटी की जब तुम थ्योरी पढ़ोगे ना, एनसीईआरटी बुक्स में बहुत चीजों के ऐसे एग्जांपल, लाइव एग्जांपल दिए हुए हैं। या जैसे मेरा मन था, मैं कहता था कि मेरे को टीचर बनना है, तो मैं हमेशा ऐसा सोचता था कि यार अगर ये चीज कोई इंटीग्रल के लिए कोई बच्चा मेरे से पूछे कि इंटीग्रल का क्या प्रैक्टिकल है, तो मैं ऐसा सोचता था कि अगर कोई खिड़की है, है ना, खिड़की ऐसी शेप की हो कि रेक्टेंगुलर है, ऊपर थोड़ा सा आर्क हो उसमें, है ना, कि अगर इसका एरिया निकालना है तो सोचो, क्योंकि पूरा सेमी सर्कल नहीं है, सेमी सर्कल होगा तो तुम pi r square by two कर दोगे, वो थोड़ा सा आर्क का पार्ट है, तब वहां इंटीग्रल लग सकता है कि हाँ भाई आ, सर्कल की इक्वेशन लेके इस पॉइंट से इस पॉइंट तक इंटीग्रेट कर दो। तो मैं मोस्टली टाइम मैं इसी तरीके का सोच रहा होता था। और सच बताऊं तो शायद बेसिक्स को ही स्ट्रॉन्ग करने के चक्कर में मैं कभी सेल्फ स्कोरर पे नहीं जा पाया, कभी मैं आरडी ऑब्जेक्टिव पे नहीं जा पाया। ऐसा नहीं है मैं लगाना नहीं चाहता था, मैं वो भी पढ़ना चाहता था, मैं चाहता था उस बुक में भी देखूं कि क्या है, बट मेरे मन में ये था कि पहले थोड़ा पढ़ रहे हैं तो थोड़ा थोड़ा सॉलिड करते हैं। तो ये था कि मैं बेसिक्स पे बहुत सही से काम कर रहा था। उसके बाद आ, जो नोट्स वगैरह जब मैं बनाता था तो नोट्स बनाते टाइम मैं उसमें सच में, मेरे तुम नोट्स देखोगे मैं उसमें हिंदी में लिख लेता था। जैसे हम व्हाट्सएप पे टेक्स्ट कर लेते हैं ना इंग्लिश में, मैं वही लिख लेता था कि यहाँ पे सर ये कहना चाहते हैं।
और जब मैं दो दिन बाद अगर कभी उस नोट्स पे वापस आता था ना, अगर मेरे को कुछ और नया आया तो मैं कुछ और नया वहां ऐड कर देता था। मतलब मैं पढ़ाई करते टाइम बहुत सारा स्पेस खाली छोड़ के चलता था कि मुझे पता है कि कल भी मैं नोट्स ही पढ़ूंगा आके और ये फिर मेरे काम आएगा। तो इस तरीके से मैं कर रहा था, मतलब बेसिक्स हो गए, नोट्स हो गए, बुक्स, बुक्स पे मैं बढ़ नहीं पाया, ठीक है, मतलब कि इतना टाइम मेरे को नहीं मिला, या हर किसी का लर्निंग की स्पीड अलग होती है, मेरी शायद थोड़ी कम थी, मैं बुक पे नहीं आ पाया, so it is all right. पर जितना करा मैंने बिल्कुल सॉलिड कर, करते चला। पेपर देते टाइम भी लास्ट टाइम का मैं बताता हूं कि जब लास्ट मंथ भी बीत गया था ना, आज भी मेरे को स्टैट्स नहीं आता, ठीक है, मुझे पता है मीन क्या होता है, मीडियन क्या होता है, मोड का क्या होता है, पर जो स्टैंडर्ड डेविएशन है ये क्यों नहीं आता, आता क्योंकि उसके लिए मेरे को अच्छा टाइम नहीं मिल पाया पढ़ने का। मैं चाहता था कि मतलब सही से करूं, अगर करूं तो मुझे अभी तक नहीं पता कि उसका प्रैक्टिकल क्या एप्लीकेशन ये सब हो सकते हैं, तो मैंने वो छोड़ दिया था। अब मेरे को अपने माइंड में मैंने ये सोचा हुआ था कि जैसे पर जो भी पेपर थे उसमें मेरी ईमानदारी थी, अगर मेरे को क्लास में टेस्ट में कोई क्वेश्चन ऐसे आए हैं, पता है क्ला जैसे सर कहते हैं कि एक दिन का दूल्हा नहीं बनना, ठीक है, कि जब भी टेस्ट वगैरह देने हैं ना, बच्चे क्या सोचते हैं कि नहीं यार आज कैसे भी कर लो, पूरे साल तुम रिस्क ले लो, आज नंबर ले आओ, उन्हें उन्हें लगता है कि फाइनल पेपर में वो सही कर लेंगे, वो हो ही नहीं सकता। मुझे नहीं, मुझे लगता है शायद हजार में एक बच्चा होता होगा जो पूरे साल इरेगुलर चले और फाइनल में वो अपनी नेगेटिव मार्किंग सही कर ले, ऐसा नहीं हो सकता। That is really a habit. तो मेरे को ये होता था कि अगर कल का क्वेश्चन कोई मेरे को याद रह गया ना, अगर मैंने उसे आज टिक कर दिया, अगर वो पेपर में भी आया तो मैं उसे लास्ट राउंड के लिए रखता था कि इसे मैं वापस सॉल्व करूंगा, तब लगाऊंगा, इनकेस अगर टाइम ना बचा तो मैं लगा दूंगा, और अगर लगाया भी तो मैं अपने में पर्सनली उसका स्कोर कभी नहीं जोड़ता था, ठीक है। उसका स्कोर जोड़ना मतलब वो तो फिर मेरे को ऐसा लगता था यार बेईमानी है। यहां कुछ टाइम ऐसा चल रहा था जब दोपहर में ना टॉपिक वाइज टेस्ट होने स्टार्ट हुए थे, तो वो उसमें क्या था, जैसे जो भी टीचर पेपर बना रहा था सेल्फ स्कोरर लाइन से आ जाती थी, और बच्चे सेल्फ स्कोरर सच में उन्हें पता है कि कल लिमिट का टेस्ट है, वो पूरी सेल्फ स्कोरर लगाए आते थे। टेस्ट हो रहा है, वो आधे ही टाइम में हंड्रेड परसेंट स्कोर करके बैठे हैं। मेरा टेस्ट होता था, मेरे चालीस बने होते थे, क्योंकि मैं वो दो घंटे में वो पहली बार ही बना रहा होता था। और मेरे मैं कभी भी अगर मुझे पता ना कल प्रोबेबिलिटी का टेस्ट है, मैं प्रोबेबिलिटी नहीं पढ़ता उस दिन। मतलब जितनी क्लास में पढ़ी है, जितनी भाई आज तक पढ़ी है, मैं उसके बेसिस पे दूंगा ना। NIMCET कोई लास्ट दिन की पढ़ाई के बेसिस पे थोड़ी होगा। तो मुझे ऐसा लगता था, तो मैं इस तरीके से पढ़ता था कि टेस्ट में जितनी ईमानदार खुद से हो सको, क्योंकि वही सब कुछ एनालिसिस करके हमें देगा। तो टेस्ट मैंने बहुत अच्छे से एनालाइज करे थे और टेस्ट देते टाइम भी मैं ईमानदार रहता था। याद है तो उस पर कोई अपने आप को प्राउड नहीं करना। और मुझे डर लगता था याद वाले क्वेश्चन से कि मेरे को हमेशा लगता था कि याद करना मेरा वीक पॉइंट है, समझने में मैं अच्छा हूं। तो मुझे डर लगता था कि अगर मैं हमेशा प्रतीक सर से या शरद सर से कह रहा होता था, कभी अगर मैंने यहां अच्छा स्कोर करा तो मैं सर के पास जाके कहता था कि सर ये पता है आज नया पेपर था इसलिए मेरा अच्छा स्कोर आया।
पर कभी मेरे जब पीछे मतलब कि अगर पेपर रिपीटेड आ गया तो मेरा स्कोर पीछे जाता था और मैं फिर भी जाता था सर के पास, सर को कहता था सर चलो कोई बात नहीं, NIMCET में थोड़ी रिपीट आएगा सारा। तो हम मतलब मैं ऐसे माइंड से चलता था। पूरे साल में मैंने नहीं सोचा कि मेरे को 800 स्कोर करना है, क्योंकि अपने को अपना पता ही हम कहां से निकल के आ रहे हैं। तो मुझे ये था कि if I score around 600 so that is good for me. पूरे साल में मैंने शायद 4 बार मैं 700 प्लस गया, सिर्फ 4 बार 2 साल की जर्नी में। और जो मेरा सबसे लास्ट टेस्ट था इम्पेटस का, वो सर ने थोड़ा कॉन्फिडेंस बूस्टिंग के लिए थोड़ा इजी दिया था, तो वो जरूरी भी था। तब मेरे 820 आए, ठीक है। तब मैंने पहली बार 820 बोला, तो हम सर की मेरी बात हो रही थी, तो सर ने बोला अब ये तुम्हारा ऑल टाइम बेस्ट हो गया यहाँ का। तो ये चीजें थी, ये मतलब अच्छा था, बहुत चीजें सीखी, मतलब पेपर हैंडलिंग। कई बार जब मैं इजी पेपर का स्कोर का जब मेरा अच्छा था, मैं लेके प्रतीक सर पे जाता था ना, और मैं बोलता था कि सर ये ना इजी पेपर था इसलिए मेरे इतने आए। तो सर मेरे को समझाते थे, जैसे कल मैंने बोला था ना अपने आप को अंडर एस्टिमेट मत करो, सर मेरे को समझाते थे कि भाई खाली तेरे लिए इजी थोड़ी था, सारे बच्चों के लिए था ना इजी, 750 बच्चे, उसमें अगर तेरी 25 रैंक आ रही है, 750 की क्यों नहीं आ गई 25 रैंक? तो सर मेरे को समझाते थे तू अपने आप को ऐसे मत देख कि ये इजी है इसलिए तू कर पाया, तेरा लेवल अच्छा हो रहा है इसलिए तू कर पा रहा है। तो ये चीजें थी। तो अब तक शायद यही है जितना मतलब सम अप था, वाइंड अप। अगर और कोई क्वेश्चन हो तो स्पेसिफिकली बता पाऊंगा, नहीं तो अब और नहीं।
चलिए, दीपक ने अपनी सक्सेस जर्नी बहुत अच्छे से बताई। और मैं एक चीज और बोलूंगा, जो लोग ये सेशन सुन रहे हैं, बहुत कम लोग होते हैं जो ये एक्सेप्ट करते हैं कि मैंने क्या गलती की या लाइफ में क्या गलत किया। तो दो तीन चीजें हैं जो समझने वाली, जैसे 2020 में भी दीपक क्रैक कर सकता था, पर लॉकडाउन के बाद घर जाने के बाद से लेके पेपर तक नहीं पढ़ना, पर वो पीछे की जो पढ़ाई कंसेप्ट बना के की थी वही वजह थी कि 1500 रैंक आना भी अचीवमेंट था।
बिल्कुल।
कोई 1500 रैंक कम नहीं होती है हजारों में।
बिल्कुल। बिल्कुल। Yes sir.
फिर इस साल भी इसने वही करा, पढ़ाई करी, 2 महीने गया पर वापस आया और देखिए 1 महीने में कम बैक किया। मतलब घर पे नहीं होती, सबके अपने अपने तरीके होते हैं पढ़ाई के। और दूसरा, इसको हमेशा से ये था कि मुझे सर याद नहीं रहता, मैं कहता था कोई बात नहीं, अपने नोट्स बनाए, बेसिक सीखी, मैथ्स पढ़ी नहीं कभी ज्यादा इसलिए स्कोर कम रहा, इंटरेस्ट ज्यादा रहा नहीं।
यस,
देखो खुद ही उसने बोला कि मैं दूर ही रहा उन बच्चों से जो पढ़ने वाले हैं, पर एक अच्छी चीज इसने आप डेवलप कर ली मेहनत करने की। और ये इसने बिल्कुल सही बोला कि जब कोई इंसान मेहनत करने लगता ना, आपने बिल्कुल सही बोला कि जैसे मुझे मेहनत की अब आदत पड़ गई है तो वो उसके बिना मैं अपनी लाइफ नहीं निकाल सकता।
बिल्कुल। यस सर।
वैसे अब आपको आदत पड़ गई, अभी आपको ऐसा लग रहा है 12 घंटे आप 15 घंटे भी पढ़ के नहीं थकोगे।
हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये कई चीजें हैं जो सीखने वाली हैं। तो दीपक, आपने बहुत अच्छे से चीजों को एक्सप्लेन किया, कैसे नोट्स बनाए, कैसे पढ़ाई की, और अपनी कमियों को जिस इंसान ने पहचान लिया ना, वो तो वैसे ही सफल है, भले ही रैंक क्या आती है इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है सफल होना।
Yes sir.
कल ये अवार्ड सेरेमनी थी जब, तो उसके लिए ये फ्लाइट पकड़ के घर में कुछ प्रॉब्लम थी, नहीं आ पाया था, पर फिर भी आया, क्योंकि जो इसने एक बहुत बड़ी बात बोली कि किसी भी फंक्शन में आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, बर्थडे है चाहे दिवाली है, ये बहुत गहरी बात है, चाहे रक्षाबंधन है, कुछ भी, ये सब डेट पे फिक्स है। पर वो एक दिन जिसको आपने अपनी मेहनत से क्रिएट किया, वो दिन छोड़ देना बहुत बड़ी चीज होती है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल।
और वो इसने नहीं छोड़ा और ये आया भी और अवार्ड भी लिया और अभी अपने इसने एक्सपीरियंस शेयर किए। तो I hope कि आप इससे काफी कुछ सीखोगे। ऑल द बेस्ट दीपक, आपको एनआईटी कैलिकट अलॉट हुआ है, अब आगे भी ऐसी ही जर्नी रखनी है और आप काफी लोगों के मोटिवेशनल बनने वाले हो।
Thank you sir, बिल्कुल, Thank you.
तो all the best, thank you.
एक, एक फन चीज और ऐड करते हैं, थोड़ी मजेदार सी।
बिल्कुल।
मैंने ना एक बार, आ, इधर लॉक, इस वाले बार से, मेरे सेकंड ईयर में <laughs> लॉकडाउन से पहले, घर जाने से पहले ना क्लास को क्लास टॉप करा था, ठीक है। तो दो साल की जर्नी में पहली बार था कि मैं फर्स्ट आया। और उस दिन क्या हुआ, पूरा दिन संडे को मैं परेशान था। मेरे को ऐसा लगता था, हाँ ये भी चलो इसमें एक छोटी सीखने की चीज है, मेरे को ऐसा लगता था कि यार मैं ना जॉब कर रहा हूँ, बाकी बच्चों को कोचिंग से भी जाके टाइम मिलता है, मतलब घर पे जाके रूम पे जाके वो फिर दो चार घंटे पढ़ रहे हैं, मैं वो नहीं पढ़ पा रहा, मेरे पे वो एडवांटेज नहीं है, तो कहीं मैं गलत रास्ते पे तो नहीं हूँ, ऐसे डाउट्स आते थे। तो उस दिन मैं पूरा दिन सच में ये नेगेटिव थॉट्स में ना वेस्ट करा, पर शाम को उठा, मैंने कहा नहीं भाई उठ, अब करना है। थोड़ा वॉक वॉक मारी, शावर लिया, रात में नौ बजे टेस्ट देने बैठा, ग्यारह बजे स्कोर देखा तो भाई मैं फर्स्ट आया था। <laughs> तो मैं अगले दिन सर के पास गया, और शायद यहाँ बहुत सारे बच्चे थे जिनके लिए फर्स्ट आना देख कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, है ना, बहुत सारे थे जो बहुत बार फर्स्ट आए होंगे यहाँ पे। तो मैं तो भाई शॉक्ड था, मैं उस टाइम मेरे को बिलीव नहीं हो रहा था मेरे स्क्रीन पे क्या दिख रहा है। मैंने अपने फ्रेंड को बोला, एक तो इम्पेटस का जो सॉफ्टवेयर है वो बहुत शानदार है, मतलब लिटरली ऑनलाइन टेस्ट देके आपको ये नहीं पता लगता कि टॉपर का नाम क्या है, ठीक है, या वो कौन है, आप नहीं जान सकते, पर आपको ये पता उसका स्कोर कितना है, क्योंकि आपको उसके स्कोर से मतलब कि हम भी, हमें भी वहां तक की जर्नी हम कर पाए ऐसा। तो मैंने अपने फ्रेंड को कॉल करा, मैंने कहा एक बात बता, टॉपर के स्कोर कितना दिखा रहा है तेरे उसमें? उसने बोला seven forty nine point five. मैंने कहा टाइम कितना दिखा रहा है ये ये। तो कहता कौन है ये? मैंने कहा मैं हूं। <laughs> भाई वो माना नहीं, उसने फोन काटा, दस मिनट बाद फिर फोन करा, मतलब मैं सच, सच में कहता हूं दोस्ती रखनी हो ऐसी रखो। वो कहता भाई आज मेरे को जेलसी हो रही है तेरे से, थ्री इडियट्स वाला डायलॉग आज समझ आ रहा है कि दोस्त फेल हो जाए तो कम दुख होता है, टॉप करे तो ज्यादा होता है। तो अगले दिन फिर हमने अगले दिन फिर हम गए, मैंने कहा बता, मतलब फिर पार्टी वार्टी हमने करी, ऐसी आइसक्रीम वगैरह खाई। मैं अगले दिन आया, मैं टैबलेट लेके प्रतीक सर के पास, शरद सर के पास, सर देखो मैं टॉप करा। तो उसमें सबसे मजेदार बात यह थी, इससे पहले, इसके पहले मैं फर्स्ट पता है सिर्फ कब आया था, जब मैं फर्स्ट क्लास में था। <laughs> तो बारह साल तो पढ़ाई के वो लगा लो, पांच साल और ऐड कर लो, मैं सत्रह साल के बाद फर्स्ट आया था। <laughs> और भाई जब मैं फर्स्ट क्लास में था, क्लास में छह बच्चे थे, तो तब मैं छह बच्चों में फर्स्ट आया था। आज मैं साढ़े सात सौ बच्चों में फर्स्ट आया था। उस दिन ना सुबह मेरे एक किसी फ्रेंड ने मेरे से पूछा था, और बता क्या चल रहा है लाइफ में, तो मैं उसे रिप्लाई नहीं दिया था। सुबह से तो मैं परेशान था, संडे को जब टेस्ट देना था। शाम को जब टेस्ट हो गया ना, मैंने कहा हाँ अब पूछ। <laughs> मैंने कहा यार लाइफ में सब बढ़िया चल रहा है, <laughs> मैं ऐसे ऐसे मतलब मेरी जॉब भी चल रही है, मैं उसके साथ पढ़ाई भी हैंडल कर पा रहा हूँ, आज तो मैं क्लास में फर्स्ट आ गया। <laughs> तो <laughs> मतलब ये बहुत फन पार्ट था। तो मैं सर के पास आया, सर ने मेरे को बोला सर ये चीज सबसे मस्त है, एक आधी बारी पे ना सर तुम्हें हवा पे नहीं चढ़ने देते। सर ने मेरे को ये डायलॉग मारा, देख दीपक कभी कभी ना बॉलर भी सेंचुरी मार देते हैं। <laughs> मैंने कहा मैं कहा सर मतलब ये बात को बोलने का कोई और बेटर वे भी हो सकता था शायद। <laughs> तो सर ने बोला कि मैं तेरे कंधे पे हाथ रखता, लेकिन मैं तब रखूंगा जब तू कंसिस्टेंटली तीन चार बार आके दिखाए, भले फर्स्ट मत आ पर तू टॉप ट्वेंटी में रहे, ऐसा ऐसा। उसके बाद मैं कंसिस्टेंटली तो इतना नहीं रह पाया टॉप ट्वेंटी में। उसके बाद मैं आया, दो तीन बार आया, पर फिर मेरे को ऐसा नहीं लगा कि अब मैं सर के पास जाके फिर से बोलना चाहिए सर मैं दो तीन बार टॉप ट्वेंटी में आ गया। <laughs> मैं कहा बेइज्जती वाली बात हो जाएगी। <laughs> तो ये बहुत मजेदार चीज थी जो सत्रह साल बाद हुई मेरे साथ। <laughs> ठीक है सर।
देखो दीपक ने काफी अच्छी बात शेयर की और सबसे अच्छी बात है दीपक जैसे अभी आपको एक आपको चेहरे पे खुशी दिख रही है, क्योंकि जब कुछ अचीवमेंट होता है ना, वो भी वो हर इंसान को पता होता है कि वो कहाँ पे था और क्या अचीव किया, तो वो एक दीपक ने किया। और एक और बात मैं बोलूंगा, दीपक को ऐसे कोई बहुत फाइनेंशियल कंडीशन की प्रॉब्लम नहीं थी, फिर भी उसका मन था कि वो जॉब करते हुए करे, और बाकायदा इसकी जॉब भी बहुत अच्छी थी और जॉब करते हुए ही इसने ये रिजल्ट मेंटेन किया।
हम्म।
कई लोग सोचते हैं कि कैसे मैनेज होगा, बिल्कुल पॉसिबल है, होता भी है और होगा भी।
बिल्कुल।
तो ये, ये भी एक मैं बात उस समय बोलना भूल गया था कि ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है आपका कि आपने अपना जॉब किया, खुद से ही अर्न करके पढ़ा, मतलब चाहते तो ले सकते थे घर पे, पर वो आपने सोचा नहीं मुझे नहीं लेना, और अपनी मनी को एक और अच्छी बात बोली थी इसने कि हर बच्चा जो पैसा कमाता है वो सोचता है मैं कपड़े पे खर्च करूं, यहाँ करूं, वहां करूं।
यस। हम्म।
इसने कहा कि मैं इस पैसे का खर्च अपनी पढ़ाई या स्टडी या कैरियर में करूंगा। ये सोचिए कितनी अच्छी बात है, क्योंकि ये सही इन्वेस्टमेंट है। ये इन्वेस्टमेंट आपको बहुत बड़ा रिटर्न देने वाला है, बाकी कहीं से और रिटर्न नहीं मिलता। तो all the best, thank you, thank you.
ठीक है sir, thank you sir, thank.